हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का एक important topic that is conformal mapping उसको डिस्कस करने वाले हैं। उसकी सफिशिएंट कंडीशन का प्रूफ देखेंगे हम इस वीडियो में। लास्ट वीडियो में हमने नेसेसरी जो उसकी कंडीशन है उसको देखा था, उसके प्रूफ को हमने देखा था। तो स्टार्ट करते हैं। मैं ऑलरेडी conformal mapping और नेसेसरी कंडीशन का जो वीडियो है वो अपलोड कर चुकी हूँ, सो आप वो देख सकते हैं, ज़्यादा और क्लैरिटी मिलेगी इस थ्योरम को समझने में। तो स्टार्ट करते हैं। Sufficient condition for this function f of z that is equals to W to represent a conformal mapping. Theorem की स्टेटमेंट है, let f of z be an analytic function of z in a region T of the z plane and let f of f dash first order derivative जो होगा that is non zero in the domain D, then the mapping W is equals to f of z is conformal at all points of D. So इस थ्योरम का मतलब ये है, जैसे कि अगर मान लो आपको कोई भी फंक्शन एफ ऑफ जेड, अभी हम बिसाइड दिस थ्योरम के स्टेटमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, मान लो आपको आपको कोई भी function f of z given है और आपको ये पता करना है कि वो conformal mapping बनाएगा या फिर नहीं बनाएगा, तो सिंपली हम क्या करते हैं, उसका फर्स्ट ऑर्डर डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, ठीक है, और then वो चेक करते हैं कि वो ज़ीरो के इक्वल है या फिर ज़ीरो के इक्वल नहीं है। अगर वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होता then वो रिप्रेजेंट करता है एक conformal mapping, ठीक है। तो इसी कंडीशन के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में यही इसका मतलब है कि अगर उसका फर्स्ट फर्स्ट ऑर्डर जो डिफ्रेंशिएट हम डेरिवेटिव करेंगे, if that is non zero then it will represent a conformal mapping. कोई भी डोमेन सपोज कर लो ये एक डोमेन एरिया है इसका, तो उस डोमेन एरिया में ये जो फंक्शन है हमारा एफ ऑफ जेड वो क्या है, एनालिटिक फंक्शन है, मतलब वेल डिफाइंड फंक्शन है। तो उसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं और प्रूफ स्टार्ट करने से पहले हम ये देखेंगे कि हमें प्रूफ क्या करना है इन ऑर्डर टू प्रूफ कि ये जो है एक conformal mapping बनाएगा या फिर नहीं बनाएगा। प्रूफ स्टार्ट करते हैं। So let C1 and C2 be different, uh, be two differential arcs. So देखिए बेसिकली प्रूफ में यहाँ से लेकर यहाँ तक जो कुछ भी लिखा है वो मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करती हूँ। आ जाते हैं हम इनके डायग्राम्स पे। तो हमने करना क्या है, सबसे पहले जेड प्लेन का देखते हैं। दो प्लेन्स हैं हमारे पास, जेड प्लेन और एक डब्ल्यू प्लेन, ठीक है, क्योंकि मैपिंग होनी है ना। मैपिंग कैसे होती है, ये आपका डोमेन हो गया, ये आपका कोडोमेन हो गया, यहाँ से यहाँ पर हम मैपिंग करते हैं ना, तो आप एक आपका एक क्या है, एक जेड प्लेन है जिसमें आप X Y axis, X Y axis बनाते हैं एंड डब्ल्यू प्लेन में you we axis है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे ये दोनों प्लेन्स हो गए। तो हमने जेड प्लेन में किया क्या, C one and C two दो आर्क ले ली और ये जो दोनों आर्क हैं वो जेड नॉट पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही हैं। इन अ सिमिलर वे हमने यहाँ पर गामा वन गामा टू दो आर्क ले रखी हैं, जस्ट नाम चेंज कर रखा है, काम सेम ही किया है, और ये दोनों आर्क जो हैं वो डब्ल्यू नॉट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं।
देन सेकेंड हमने काम क्या किया है इसमें, जो सी वन आर्क हमने बनाया है उसका टेंजेंट हमने ड्रॉ किया। तो आप ये देख सकते हैं जो डॉटेड लाइन में, ये जो डॉटेड लाइन में जा रहा है वो क्या है, सी वन का टेंजेंट है and in a same way C two का टेंजेंट हमने ड्रॉ कर रखा है, ठीक है। और यहाँ पे भी वही सेम काम किया है। ये करने के बाद ये जो alpha one and alpha two है, ये दोनों एंगल्स बना रहा है, ये दोनों जो टेंजेंट हैं वो एंगल्स बना रहे हैं एक्स एक्सिस के साथ, तो हमने उसकी नेमिंग कर दी as a alpha one and alpha two.
और इसी तरीके से ये जो डब्ल्यू प्लेन है उसके जो एंगल्स टेंजेंट्स जो हैं वो यू एक्सिस के साथ बीटा वन और बीटा टू एंगल्स बना रहे हैं। देन हमने दो पॉइंट्स लिए हुए हैं, ये जो हमने आर्क बनाई है उस पर दो पॉइंट्स लिए हैं Z two and Z one, और हमें क्या करना है, डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो हमने डिस्टेंस लिया हुआ है Z one minus Z naught, देख सकते हैं, और Z two minus Z naught. अगर हमें जैसे डिस्टेंस निकालना है ए टू इन दोनों पॉइंट्स का, तो हम क्या करते हैं, बी माइनस ए करके निकालते हैं ना, डिफरेंस निकालते हैं। तो वही सेम चीज़ हमने यहाँ पर और यहाँ पे की हुई है, और यही, यही काम हमें इस प्लेन में भी करना है। W one and W two दोनों पॉइंट्स हैं इन आर्क पे, और हमें, हमने क्या निकाला है, डिस्टेंस निकाला हुआ है, like W one minus W naught and W two minus W naught. और किस तरीके से डिफाइन किया है, जेड प्लेन वाला तो हमने जो है इसके इक्वल लिखा है कि दैट जो डिस्टेंस है that is equals to R e to the power iota theta 1 and this is equals to r to the power, sorry, r e to the power iota theta 2. अब देखिए जो ये जो, अ, थीटा वन और थीटा टू लिया है उसको हमने इस तरीके से रखा है कि दैट थीटा वन जो है वो अल्फ़ा वन को अप्रोच कर रहा है, ये जो आपने ये वाला लिया ना कर्व जिस पे Z one and Z naught दोनों हैं, तो थीटा वन जो है वो अल्फ़ा वन को अप्रोच कर रहा है और थीटा टू जो है वो अल्फ़ा टू को अप्रोच कर रहा है। कब, जैसे ही आर की वैल्यू जो है वो ज़ीरो के टूवर्ड्स जो है टेंड करना शुरू करती है, ठीक है। Now suppose that Z naught correspond to a point W naught. यहाँ पर जैसे कि वापस अगर हम यहाँ पर आएँ और मैं प्लेन की बात कर रही हूँ, जैसे कि ये मेरा डोमेन है, ये मेरा को डोमेन है and mapping is from this to this, ये जेड प्लेन हम ले लेते हैं और इसको डब्ल्यू प्लेन ले लेते हैं। तो हम ये बोल रहे हैं कि किसी पॉइंट जेड नॉट के कॉरस्पॉन्डिंग, ये जो मैपिंग यहाँ पर हो रही है जेड नॉट के कॉरस्पॉन्डिंग एक पॉइंट जो है हमें वो मिल रहा है डब्ल्यू प्लेन में, दैट इज़ डब्ल्यू नॉट। यही सेम चीज़ यहाँ पर लिखी है कि जेड नॉट के कॉरस्पॉन्डिंग हमें दूसरे प्लेन में एक पॉइंट मिल रहा है W naught in the W plane and Z one and Z2 correspond to the points W1 and W2 which describes the curves gamma 1 and gamma 2.
अब देखिए इस चीज़ को समझने की कोशिश की, जैसा कि मैंने आपको बताया कि दोनों में हमने सिमिलर काम किया है, जैसा हमने इसको बनाया है वैसा ही हमने इसको बनाया है। क्यों? क्योंकि हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग आपको एक पॉइंट जो है इस प्लेन में मिलेगा, क्योंकि हम मैपिंग की बात कर रहे हैं। तो वही सेम चीज़ इन्होंने बोली है कि Z2 के करस्पॉन्डिंग W2 मिल रहा है, Z1 के करस्पॉन्डिंग W1 मिल रहा है, किसमें? गामा वन और गामा टू में। नाउ लेट, जैसे कि हमने अभी Z2 minus Z naught को डिफाइन किया था और Z1 minus Z naught को डिफाइन किया था, उसी तरीके से हमने डिफाइन किया है W1 minus W naught and W2 minus W naught. और जैसे हमने इन दोनों को डिफाइन किया था ना, उसी सिमिलर वे से हमने इसको डिफाइन किया है। बट जैसे कि अब उसमें हमने ऑलरेडी are जो है यूज़ किया था, r e to the power iota theta one, तो अब यहाँ पर हमने alpha one and alpha two define कर लिया है और एंगल की जगह पे थीटा की जगह पे हमने ले लिया है फाई। सिंस जो हमारा फंक्शन है थ्योरम में मेंशन था कि वो एनालिटिक है, तो अगर वो एनालिटिक है तो उसका फर्स्ट जो ऑर्डर है वो एग्जिस्ट कर रहा है, तो हमने निकाल लिया जिस किस पॉइंट पे, जेड नॉट वाले पॉइंट पे। तो ये क्या है, फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएट है and that is equals to कि जो लिमिट है हमारी उस पॉइंट को अप्रोच कर रही है एंड फंक्शन की value Z Z one minus function की वैल्यू जेड नॉट पे and upon Z one minus Z naught. ठीक है, जो डिफ्रेंशिएबिलिटी का फॉर्मूला होता है वो हमने अप्लाई किया है। नाउ अब जैसे कि f of z is equals to किसके इक्वल है, डब्ल्यू के इक्वल है। So if I am putting Z one की जगह पे, जेड की जगह पे Z one, so it will be equals to W one, and in the same way f of z2 is equals to w2 and f of z naught is equals to w naught. इनकी वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। F of z one की जगह पे w1 आ जाएगा, f of z naught की जगह पे w naught आ जाएगा and z one minus z naught will be as it is.
Moving on, so अब हम देखेंगे कि ये जो वैल्यूज़ आगे हमने यहाँ से यहाँ पे सब्सटीट्यूट की हैं वो कैसे की हैं, उस चीज़ को समझते हैं पहले। सो, ये हमारा डोमेन हो गया, ये को डोमेन हो गया Z plane and W plane, और यहाँ से यहाँ तक की जो मैपिंग है that is F. ठीक है, तो हमने कोई पॉइंट ले लिया जेड नॉट, तो अब हम इसकी अगर ट्रांसफॉर्मेशन कराते हैं इस पॉइंट की, जेड नॉट पॉइंट पे हमने जो फंक्शन अप्लाई कर दिया तो इमेज जो है हमें कोडोमेन में मिलेगी। ठीक है, तो ये जो पॉइंट होगा, अगर हम डब्ल्यू नॉट ले लेते हैं इस पॉइंट को, उसकी करस्पॉन्डिंग जो भी इमेज बन रही है, तो आप देखेंगे जो हमने इसको डिफाइन किया हुआ है, मतलब जो भी डिस्टेंस इनके बीच में है वो किस तरीके से डिफाइन किया हुआ है, alpha and e to the power phi, कुछ ये है, है ना। तो यहाँ पर alpha one and alpha, sorry lambda one and lambda two ले लिया एंड एंगल में phi one and phi two ले लिया। सो बेसिकली जब हम कोडोमेन में जा रहे हैं तो उसकी फॉर्म जो है lambda iota e to the power iota phi type की है।
एंड यही सेम चीज़ यहाँ पर समझनी है आपको कि ये जो एफ डैश जेड नॉट है, that means कि एफ जेड नॉट किस में चले गए, अब हम कोडोमेन में चले गए। तो इसका जो फॉर्म होगा, वर्जन होगा, वो किस टाइप का होगा, lambda e to the power iota phi. मैं यहाँ पर इसको लैम्डा वन या फाइव वन नहीं लिख रही, मैं इसका फॉर्म लिख रही हूँ just lambda e to the power phi. ये डिफरेंट है, लैम्डा वन एक डिफरेंट क्वांटिटी थी, जस्ट हमने लिखा lambda e to the power iota phi. यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है ब्रैकेट में f dash z naught may be written as lambda e to the, e to the power iota phi, where argument जो होगा एफ डैश जेड नॉट का will be equals to phi. अब हम बाकी की वैल्यूज़ को पुट करेंगे। सो यहाँ पर क्या है, W one minus W naught, और ये तो हमने ऑलरेडी डिफाइन किया हुआ है, आप देख सकते हैं W one minus W naught is equals to this, और जेड माइनस जेड नॉट हमने स्टार्टिंग में ही डिफाइन कर दिया था। तो इनकी वैल्यूज़ को पुट करेंगे, इनकी वैल्यूज़ जो हैं हमने किसकी इक्वल रखी थी, lambda one e to the power iota phi one, और Z one minus Z naught की वैल्यू थी r e to the power iota, e to the power iota theta one. Okay, अब यहाँ पर जो लिमिट है that is, uh, r is tending towards zero, ठीक है। हमने पहले ही मेंशन किया था कि आर की वैल्यू जब ज़ीरो के टूवर्ड्स टेंड करेगी तो जो ये हमारे पास, uh, थीट, सॉरी, थीटा वन जो हमने लिया था वो हमारा अल्फा वन के टूवर्ड्स अप्रोच करेगा।
And theta two was approaching to alpha two. So अब हमने क्या किया कि lambda one by are को एज it is लिख दिया, और ये जो e to the power iota theta one था ना, इसको हमने ऊपर शिफ्ट किया तो पावर जो है आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। सो, अब हम क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे लेफ्ट हैंड साइड का राइट हैंड साइड से। तो ये जो पोर्शन है lambda one by r, this is equals to this, जो कि हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। एंड ये जो एक्सपोनेंशियल वाला है, ये जो ई टू दी पावर वाला है, ये जो पोर्शन होगा वो ई टू दी पावर वाले पोर्शन के इक्वल होगा, ठीक है। तो मतलब कि जो ये लिमिट लग रही है किस पे, phi one minus theta one पे, वो किसके इक्वल आएगी, फाइव के इक्वल आएगी। वो मतलब क्या है कि लिमिट जब इस पोर्शन पे लिमिट लग रही है तो वो इसके इक्वल है। That means कि जब लिमिट लगेगी लैम्डा वन बाई are पे तो लैम्डा के इक्वल आएगा, और जब लिमिट लगेगी इस पोर्शन पे जो एंगल वाला पोर्शन है, क्योंकि बाकी की चीज़ें तो इक्वल हैं, e to the power iota वाला जो पोर्शन है वो तो दोनों उस तरफ ही है, तो जब इस पर हम लिमिट लगाएंगे तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, फाइव के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया, that this beta one minus alpha one is equals to phi, ये हमने कैसे लिखा, क्योंकि आप देखेंगे कि जो थीटा वन जो हमने लिया था that was approaching to phi one, sorry alpha one, एक सेकेंड यहाँ पर चलते हैं एक बार। तो हमने जो ये मेंशन किया था, ये जो थीटा वन था, तो थीटा वन किसको अप्रोच कर रहा था, अल्फा वन को यहाँ पर। एंड उसी तरीके से जो हमने डब्ल्यू प्लेन के लिए लिया था उसमें क्या था, फाइव वन जो था वो बीटा वन को अप्रोच कर रहा था, ठीक है। तो वही सेम काम हमने यहाँ पर किया है कि जो ये फाइव वन था वो किसको अप्रोच करेगा, सॉरी बीटा वन को, ठीक है। और ये जो थीटा वन है वो किसको अप्रोच करेगा, अल्फा वन को, and this is equals to phi. तो यहाँ पर दिस बीटा वन हम, हमें क्या मिल गया, हमें मिल गया beta one minus alpha one is equals to phi, और we can say that beta one की वैल्यू निकालेंगे तो that is equals to alpha one plus theta, और इस सॉरी फाई। सिमिलरली हम इसी तरीके से क्या लिख सकते हैं, बीटा टू के लिए भी लिख सकते हैं that beta two is equals to simply alpha one की जगह पे क्या आ जाएगा अल्फा टू, बीटा वन की जगह पे आ जाएगा बीटा टू, और phi will be as it is. तो यहाँ से हम ये दोनों रिजल्ट निकाल सकते हैं। आगे देखिए, thus we see that the arc gamma one and gamma two have definite tangents at these point, making these angles with the real axis, and therefore angle between gamma one and gamma two at W naught is equals to beta one minus beta two is equals to alpha one minus alpha two. आप इन दोनों क्वांटिटीज़ को अगर हम जो है सब्ट्रैक्ट करते हैं, beta one minus beta two जब हम करेंगे तो एल ये जो फाइव है वो तो दोनों में कॉमन था, वो कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पे क्या बच जाएगा beta one minus beta two, और यहाँ पे हो जाएगा alpha one, right hand side पे हो जाएगा अल्फा वन माइनस में अल्फा टू। देखिए इससे हमने प्रूफ क्या किया, वापस से डायग्राम पे जाएँगे, इससे हमने ये प्रूफ किया, हमारे पास क्या रिजल्ट था that beta one minus beta two is equals to alpha one minus alpha two, मतलब कि जो डिफरेंस है दोनों एंगल्स का वो सेम है, ठीक है। यहाँ पर इसका क्या मतलब है कि जो डिफरेंस है इन दोनों, इन दोनों एंगल्स का वो किसके इक्वल है, इन दोनों एंगल्स के डिफरेंस के इक्वल है। तो देखो जब हम ये चीज़ प्रूफ कर देते हैं तो इसका क्या मतलब है, हमने ये प्रूफ कर दिया कि ये Conformal mapping है। Conformal mapping की डेफिनेशन उसके लेक्चर्स में ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ पहले, तो वहाँ पर ये सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी एंगल्स के बारे में कि how conformal mapping is related to angles, ठीक है। तो हमें जो कंडीशन हमें गिवन थी थ्योरम में कि जो इसका फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएट है that is not equals to zero and we have to prove that जो मैपिंग होगी वो कैसी होगी, कन्फॉर्मल। तो इस चीज़ को प्रूव करने के लिए हमने ये चीज़ प्रूव कर दी कि जो डिफरेंस है एंगल्स के बीच का, जो आर्क बने हुए थे उनके टेंजेंट जो है, जो रियल एक्सिस के साथ एंगल्स बना रहे हैं, उन दोनों का जो डिफरेंस है that is equal, ठीक है। एंड ये प्रूफ करने के बाद हमारी थ्योरम जो है वो प्रूव हो जाती है कि जो दोनों एंगल्स हैं, the hence the arcs gamma 1 and gamma 2 cut at the same angles as the arcs C1 and C2, and also the distance between gamma 1 gamma 2 has the same sense as angle between C1 and C2. तो ट्रांसफॉर्मेशन कैसी हो गई, कन्फॉर्मल, और यही चीज़ हमें प्रूव करनी थी। सो आई होप ये थ्योरम आप लोगों को क्लियर है। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये जो थ्योरम है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है राजस्थान जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, राजस्थान के जो साइड की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें ये थ्योरम काफ़ी बार आई हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी बार ये थ्योरम्स आई हुई हैं। सो, वो लोग तो इसको श्योरली प्रिपेयर करें ही जो इस साइड की यूनिवर्सिटीज़, राजस्थान साइड की यूनिवर्सिटीज़ में है। एंड वैसे भी ये थ्योरम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट हमें देती है।
सो, आपको कोई भी प्रॉब्लम if हो तो आप लोगों से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And thank you.